नमस्कार दोस्तों, मैं संग्राम तोमर TATHAGAT IAS के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपके सामने मध्य प्रदेश पीएससी के जो यूनिट टेन है प्रीलिम्स की, उसका जो सेशन है वो मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ। और इसमें आज हम डिस्कशन करेंगे अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग। अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग डिस्कशन करने से पहले थोड़ा सा इनके बैकग्राउंड पे थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। देखिए, जब भारतीय जो संविधान के निर्माता यानी कि भारतीय संविधान सभा के जो लोग थे, उन्होंने इस उद्देश्य से कि अनुसूचित जाति और जनजाति के जो लोग हैं उनका उत्थान किस तरीके से किया जाए ताकि ये लोग अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हो सकें और जो अपने जो जो नियम और कानून हैं उनको बेहतर तरीके से लागू करवा सकें। दोस्तों प्रश्न ये है कि इस तरीके के आयोग की आवश्यकता क्यों थी। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि भारत जो है वो सदियों से आ, किसी न किसी सत्ता या फिर किसी न किसी देश के अधीन रहा है। अंग्रेजों के टाइम से यदि हम देखें तो अनुसूचित जाति और जनजाति के जो लोगों का शोषण है वो होता रहा है, चाहे फिर वो आर्थिक आधार पे हो, चाहे फिर वो राजनीतिक आधार पे हो, चाहे फिर वो सामाजिक आधार पे हो। और इन्हीं कारण से कई ऐतिहासिक कारणों से जो अनुसूचित जाति और जनजाति के जो लोग थे वो जो है वो पिछड़ते ही चले गए। ठीक है, हर स्तर पे, चाहे वो शैक्षणिक स्तर पे हो, चाहे वो स्वास्थ्य के स्तर पे हो, हर स्तर पे इनके विकास की आवश्यकता को संविधान सभा के जो लोग थे उन्होंने महसूस किया। और इसी संदर्भ में भारतीय संविधान में जो आर्टिकल 338 है वो जोड़ा गया। आपको यदि स्लाइड में दिख रहा हो तो यहाँ पे देखिए, अनुसूचित जाति जनजाति आयोग को पढ़ाने से पहले यहाँ पे मैंने इनके गठन के इतिहास की बात की है कि ये जो आयोग है वो किस तरीके से बना और अभी जो वर्तमान में जो इसका स्वरूप है वो किस तरीके से अस्तित्व में आया। देखिए, अनुसूचित जाति जनजाति आयोग वर्तमान में तो संवैधानिक संस्था है, क्योंकि यदि आप प्रेजेंट में देखें तो भारतीय संविधान के भाग 16 के आर्टिकल 338 में अनुसूचित जाति के लिए आयोग और आर्टिकल 338 ए में अनुसूचित जनजाति के लिए आयोग का प्रावधान किया गया। लेकिन जब मूल संविधान बना था, जब भारतीय संविधान सभा ने इनके उत्थान के लिए विचार किया था, तो उस समय भाग 16 यानी कि आपका भारतीय संविधान का भाग 16 जिसमें कुछ विशेष वर्गों के लिए उपबंध का प्रावधान किया गया है, और इस भाग 16 के अंतर्गत आर्टिकल 338 जो है वो जोड़ा गया था। और आर्टिकल 338 में ऐसा लिखा गया था कि अनुसूचित जाति और जनजाति के विकास के लिए, उनके अधिकारों के संरक्षण के लिए जो है एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान किया गया था, या विशेष अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी। और इसी आर्टिकल के तहत आप यदि देखेंगे जो नेक्स्ट लाइन में 18 नवंबर 1950 को जो है एससी एसटी के लिए एक आयुक्त यानी कि एक कमिश्नर के रूप में विशेष अधिकारी की नियुक्ति की। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 338 के तहत। लेकिन संविधान सभा में और अनुसूचित जाति जनजाति के जो लोग थे उनके द्वारा बहुत सारी मांगे की गई कि एक जो अधिकारी है या फिर उसका जो कार्यालय है ये पर्याप्त नहीं है इतनी बड़ी आबादी के अधिकारों के संरक्षण के लिए। तो लगातार फिर से मांगे उठती रही कि इनके लिए एक और कोई विशेष या बड़ी संस्था का जो है वो गठन किया जाए। भारत सरकार ने इसको अमल में लाया 1978 1978 में भारत सरकार ने क्या किया, ये अधिकारी जो है आयुक्त का कार्यालय है वो तो था ही था, इसके अलावा 1978 में भारत सरकार ने एक संकल्प के माध्यम से क्या किया, एक बहुस्तरीय एससी एसटी कमीशन का गठन किया। देखिए यहाँ पे आप यदि ध्यान दें तो ये एक गैर सांविधिक निकाय था। इसका मतलब ये है कि इसके लिए कोई अधिनियम जो है वो पारित नहीं किया गया था। भारतीय संसद में इस तरीके को कोई बिल या फिर एक्ट लाके नहीं बनाया गया था। केवल भारत सरकार ने एक प्रपोजल या फिर एक संकल्प लेके आए और उसके माध्यम से एक बहु सदस्यीय आयोग है एस सी एस टी जो कमीशन है उसकी जो है नियुक्ति की गई। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि इस पहली बार पहली बार एक कमीशन बना, वो भी गैर सांविधिक। संवैधानिक की यहाँ पे बात नहीं हो रही, संविधान में तो केवल विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान था, लेकिन यहाँ पे आयोग जो बनाया गया वो 1978 में बनाया गया और ये एक गैर सांविधिक जो है वो संस्था के रूप में इसको बनाया गया। और इस समय जब इसको बनाया गया तो इसको जो पहले जो अध्यक्ष थे उनका नाम था भोला राम पासवान शास्त्री। कई बार ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है कि बताइए अनुसूचित जाति जनजाति के लिए जो पहला आयोग गैर सांविधिक, इसमें शब्द जोड़ना पड़ेगा क्योंकि वर्तमान में तो ये संवैधानिक है, गैर सांविधिक आयोग जो बना था उसके अध्यक्ष कौन थे, तो तब आपका आंसर होगा भोला राम पासवान शास्त्री। ठीक है, तो ये आप याद रखिए। आगे चल के भारत सरकार ने क्या किया, एक और संकल्प लेके आए और इसके बाद इसको जो आयोग का बहुसदस्यीय आयोग था उसका नाम ही बदल दिया और नाम रख दिया गया राष्ट्रीय अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग। नाम कब बदला गया? देखिए अगर आपसे ये पूछा जाए कि पहली बार national SC and ST commission के रूप में कब परिभाषित किया गया था, तो वो था 1987 में। देखिए ऐसे याद रख लीजिए, पहली बार आयोग कब बना, 1978 में। अब इसके शब्द को आप बदल दीजिए, यानी कि 87 में। अब 87 में क्या हो गया, ये राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग। फिर जब आगे चल के और मांगे उठी कि ये आयोग बेहतर तरीके से काम कर सके, राजनीतिक जो दबाव हैं उनसे मुक्त होकर काम कर सके, इसके जो सदस्य हैं वो अच्छे तरीके से निर्णय ले सकें और जो अनुसूचित जाति जनजाति के लोग हैं उनके अधिकारों का संरक्षण कर सकें, उनके सामाजिक आर्थिक कल्याण के लिए विकास के लिए काम कर सकें, तो क्यों ना इस संस्था को संवैधानिक दर्जा है वो दिया जाए। और इसी चरण में पैंसठवां संविधान संशोधन मोस्ट इंपोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1990, 1990 में हुआ और इसके तहत क्या गया, आर्टिकल 338 में संशोधन कर दिया गया। देखिए अभी मैंने क्या बताया, आर्टिकल 338 जो मूल आर्टिकल था उसमें विशेष अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान था। यहाँ पे क्या गया, इस आर्टिकल में ही संशोधन करके अब यहाँ पे लिख दिया गया एससी एंड एसटी कमीशन। और इस संविधान संशोधन के बाद पहली बार संवैधानिक आधार पे 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को संयुक्त अनुसूचित जाति एवं जनजाति आयोग का गठन हुआ। पहली बार, फर्स्ट टाइम 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे, ये याद कर लीजिए किस अधिनियम के तहत, जो आपका पैंसठवां संविधान संशोधन 1990 के तहत आर्टिकल 338 में विशेष अधिकारी की जगह एससी एंड एसटी कमीशन शब्द जो है वही जोड़ दिया गया। और इसके तहत 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को प्रथम बार संवैधानिक संस्था के रूप में अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग का गठन होता है। ठीक है, आगे यदि हम देखें, अब ये जरूरत महसूस हुई क्योंकि अनुसूचित जाति जनजाति के शायद लिए ये जो आयोग है वो काम नहीं कर पा रहा, क्योंकि अनुसूचित जाति के जो विषय हैं वो अलग होते हैं, अनुसूचित जनजाति वो और ज्यादा पिछड़ी होती हैं तो उनके विषय अलग होते हैं। तो ये अनुसूचित जाति और जनजाति के कार्यों और उनके अधिकारों के संदर्भ में ज्यादा बेहतर तरीके से न्याय करवाने में उतना सक्षम नहीं था। तो आगे ये महसूस हुआ कि उन्हें अनुसूचित जाति के लिए एक अलग आयोग और अनुसूचित जनजाति के लिए एक अलग आयोग का गठन किया जाए। और ऐसा हुआ किसके द्वारा, नवासीवां संविधान संशोधन 2003 के द्वारा, एटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2003 के माध्यम से जो संयुक्त लोक जो आपका एससी एसटी कमीशन था उसके स्थान पे अब क्या गया, क्या कर दिया गया, एससी के लिए अलग आयोग और एसटी के लिए अलग आयोग बनाए गए। और ये जो मूल अस्तित्व में आए वो आए 19 फरवरी 2004 से। ये डेट आप जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट डेट है कि 19 फरवरी 2004 से पहली बार अनुसूचित जाति के लिए अलग आयोग और अनुसूचित जनजाति के लिए अलग आयोग अस्तित्व में आया। ठीक है, तो मोस्ट इंपोर्टेंट डेट 19 फरवरी 2004। ठीक है, और कौन सा संविधान संशोधन, नवासीवां संविधान संशोधन 2003, इसके द्वारा अलग-अलग बनाए गए और पैंसठवें संविधान संशोधन के द्वारा एक ही आयोग के रूप में संवैधानिक दर्जा दिया गया। तो ये स्लाइड की जो बातें हैं वो मुझे लगता है आपको क्लियर हो गई होंगी। हम अब नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। देखिए नेक्स्ट स्लाइड जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे National Commission for Schedule Caste के बारे में एक पूरा विवरण है वो प्रस्तुत किया गया है। National Commission for Schedule Caste जो है 19 फरवरी 2004 को बना, जैसा कि अभी मैंने पीछे बताया। और इसको यदि हम देखें तो इसके संवैधानिक प्रावधान, इसकी स्ट्रक्चर क्या है और इनके जो सदस्य हैं उनकी नियुक्ति और उनका कार्यकाल है वो कितना होता है। संवैधानिक प्रावधान की यदि हम बात करें तो भाग 16, जिसका नाम मैंने अभी क्या बताया, कुछ विशेष वर्गों के लिए उपबंध हैं इसमें, और इसके आर्टिकल 338 में जो आपका National Commission for Schedule Caste है वो दिया गया है। ठीक है, आर्टिकल 341 कहता है कि जो अनुसूचित जाति के जो लोग होंगे वो किस तरीके से जो है उनको कौन घोषित करेगा। तो इस आर्टिकल में राष्ट्रपति के द्वारा अनुसूचित जाति के जो लोग हैं वो संबंधित राज्यपाल के परामर्श के पश्चात अनुसूचित जाति, मान लीजिए कोई जाति है, कोई मूल वंश है या फिर कोई अन्य व्यक्ति या समुदाय, उसको राष्ट्रपति उस संबंधित राज्य के राज्यपाल के परामर्श के अनुसार जो है अनुसूचित जाति का सदस्य घोषित कर सकते हैं। तो जो इसकी जो सूची है वो कहाँ पे मिलेगी? आर्टिकल 341 में। आर्टिकल 366 जो आपका भाग 19 में है, आर्टिकल 366 364 और इसका सब क्लॉज 24, और इसमें ये लिखा है, यानी कि ये जो आप देखेंगे भाग 19 जो है वो मिसलेनियस जो चैप्टर हैं संविधान में, मिसलेनियस चीजें हैं उनसे रिलेटेड है, और इसमें अधिकतर जो शब्द हैं जो संविधान में दिए गए हैं उनकी जो परिभाषा है वो आर्टिकल 366 में ही परिभाषित किया गया, और इसी में परिभाषित किया गया है आर्टिकल 366 के सब क्लॉज 24 में कि अनुसूचित जाति किसे कहेंगे। तो विशेष कोई परिभाषा इसमें नहीं दी गई है। इसमें यह बोला गया है कि आपका जो आर्टिकल 366 कहता है कि राष्ट्रपति के द्वारा जो अनुच्छेद 341 में जो लोग अनुसूचित जाति के रूप में जिनकी सूची बनाई गई है उन्हें क्या बोला जाएगा, अनुसूचित जाति का सदस्य। तो इसी तरीके से ये डायरेक्टली कहाँ पर भेज देता है हमें, आर्टिकल 341 के पास। तो कोई विशेष परिभाषा नहीं है। इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो देखिए इसमें एक अध्यक्ष होगा, एक उपाध्यक्ष होगा, प्लस तीन सदस्य होंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे पांच जो सदस्य हैं वो होंगे अनुसूचित जाति में, एक सचिव भी होता है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना। इसका जो अध्यक्ष होगा उसको कैबिनेट मंत्री के बराबर दर्जा दिया जाता है और जो उसका उपाध्यक्ष है वो केंद्रीय राज्य मंत्री के रूप में दर्जा दिया जाता है। ये भी कई कई बार प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए अनुसूचित जाति का जो अध्यक्ष है उसको आ, किसके बराबर दर्जा प्राप्त होता है, तो वो केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के बराबर उसको दर्जा प्राप्त होता है। इसका मतलब ये है कैबिनेट मंत्री के बराबर उसको जो है वो फैसिलिटी दी जाएंगी। ये अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति है वो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और राष्ट्रपति के द्वारा ही इनका कार्यकाल निर्धारित किया जाता है। देखिए भारतीय संविधान में इनका कार्यकाल जो है वो निर्धारित नहीं किया गया है कि ये कितने समय तक अपने पद पर रहेंगे, परंतु सामान्यतः जो अभी हम देख रहे हैं जब इनका टेन्योर देखते हैं तो ऐसा लगता है कि एक अध्यक्ष को सामान्यतः तीन वर्ष के लिए रखा जाता है। अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि बताइए अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है, तो आप उसमें बोल देना नहीं पता कितना होता है, क्योंकि संविधान में इस तरीके का जो है वो परिभाषित नहीं किया गया है कि, लेकिन हाँ ऐसा जरूर बोला है कि राष्ट्रपति निर्धारित करेंगे कि इनका जो कार्यकाल है वो कितना होगा। देखिए एक एक्स्ट्रा फैक्ट मैं और बता दूं कि इनका जो वेतन है वो कितना होगा यदि ये पूछा जाए तो यहाँ पे लिखा है कि आप जब देखेंगे भारत सरकार के जो सचिव हैं, भारत सरकार के सचिव के बराबर इनका वेतन होता है। अध्यक्ष और जो सदस्य होते हैं उनका वेतन कितना होता है, भारत सरकार के सचिव के बराबर। और वर्तमान में भारत सरकार के सचिव का जो वेतन है वो दो पॉइंट ट्वेंटी फाइव मतलब सवा दो लाख रुपए भारत सरकार का जो सेक्रेटरी लेवल का जो ऑफिसर होता है उसका वेतन होता है। ठीक इसी प्रकार की स्लाइड है वो आपकी अनुसूचित जाति और सॉरी अनुसूचित जनजाति के लिए, क्योंकि देखिए अभी मैंने आपको बताया कि नवासीवें संविधान संशोधन 2003 के बाद 19 फरवरी 2004 से अनुसूचित जाति और जनजाति जो आयोग हैं वो अलग हो गए हैं, लेकिन इनके स्ट्रक्चर में कोई भी बदलाव नहीं है, सेम स्ट्रक्चर है जैसा कि अनुसूचित जाति के जो आयोग है उसका स्ट्रक्चर है। हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन में थोड़ा सा बदलाव है। नवासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जब इनका अलगाव हुआ तो एक और कॉन्स्टिट्यूशन जोड़ा, जो एक और अनुच्छेद जोड़ा गया जिसका नाम है आर्टिकल तीन सौ अड़तीस बी, आर्टिकल सॉरी आर्टिकल तीन सौ अड़तीस बी ए, आर्टिकल तीन सौ अड़तीस बी जो है वो भी अब ऐड हो चुका है, क्योंकि बार बार बी निकल रहा है तो मैं बता दूं कि आर्टिकल तीन सौ अड़तीस बी भी ऐड हो चुका है, लेकिन वो किसके लिए ऐड हुआ है, वो हुआ है जो आपके ओबीसी के लिए ऐड अभी किया गया है एक सौ दोवें संविधान संशोधन के द्वारा। एक सौ दो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ है अभी, ठीक है, 2018 में, और उसके द्वारा जो अदर पिछड़ा वर्ग आयोग है, अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग, उसको अब संवैधानिक दर्जा दिया गया है। हो सकता है नेक्स्ट क्लास हमारी अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग की रहेगी, तो उसमें मैं अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग का पूरा इतिहास और उसके बाद जो वर्तमान में जो संवैधानिक प्रावधान है वो हम विस्तार से पढ़ेंगे, ताकि mppsc में आप उससे रिलेटेड जो प्रश्न है वो भी बना सकें। देखिए, जिस तरीके से अनुसूचित जाति के जो लोग हैं उनकी सूची भारतीय संविधान के आर्टिकल 341 में दी है, उसी प्रकार ठीक यहाँ पे अनुसूचित जनजाति के जो लोग हैं उनकी जो सूची है वो आपकी कहाँ पे दी गई है, आर्टिकल 342 के तहत। आर्टिकल 342 भी यही कहता है कि राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो संबंधित राज्यपाल के परामर्श के पश्चात उस राज्य के जो जो जातियां हैं, जो मूल वंश हैं, उनको अनुसूचित जनजाति के रूप में परिभाषित कर सकता है। और ठीक आर्टिकल तीन सौ छियासठ पच्चीस में ये लिखा है कि मतलब अनुसूचित जनजाति उनको कहा जाएगा जो आर्टिकल 342 के तहत राष्ट्रपति ने परिभाषित, राष्ट्रपति ने जिनको सूचित किया है। तो ये भी हमें कहाँ पे भेज देता है, आर्टिकल 342 के तहत। लेकिन आपको याद इसलिए रखना है क्योंकि फैक्ट में इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं कि बताइए अनुसूचित जनजाति का जो संबंध है वो भारतीय संविधान के किस आर्टिकल से है, तो आप ऐसा लिख सकते हैं आर्टिकल एक तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस, तीन सौ, ऐसे पीएससी पूछता है। और परिभाषा यदि पूछी जाए तो कहाँ पे परिभाषा है, तो फिर आर्टिकल तीन सौ छियासठ पच्चीस में जो है वो परिभाषा है अनुसूचित जनजाति की, और 24 में जो परिभाषा है वो परिभाषा किसमें है, आपके अनुसूचित जाति की। तो ये आर्टिकल इसलिए आपको याद रखने हैं। अभी जैसा मैंने बताया स्ट्रक्चर में कोई बदलाव नहीं है, ना ही नियुक्ति में बदलाव है और ना ही जो कार्यकाल है उसमें बदलाव है। राष्ट्रपति ही इनको क्या करते हैं, निर्धारित करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखें, मैंने आर्टिकल 338 को काफी विस्तार से पढ़ाया है, यहाँ पे आपके सामने है। उसका रीजन ये है कि पीएससी कभी कभार ऐसे भी पूछता है कि बताइए अभी तो ठीक है एग्जाम पहली बार हो रहा है तो चल जाएगा, लेकिन जैसे ही आगे हम बढ़ेंगे एग्जाम में तो फिर इतना अंदर तक जाते हैं कि बताइए आर्टिकल 338 दो में क्या है, तीन में क्या है, चार में क्या है। तो ये सारा आर्टिकल की जो सूची है वो यहाँ पे मैंने आपके सामने रखी है। आप एक बार जो है पॉज करके इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर हमारे telegram channel Tathagat IAS में जाके इसकी पूरी पीडीएफ जो है वो आपको उपलब्ध हो जाएगी, तो वहां से आप डाउनलोड कर लेना और एक दो बार इनको पढ़ना, ठीक है, ताकि ये चीजें आपको याद हो जाएं। भाग 16 जो है वो कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध का प्रावधान करता है और उसी में आर्टिकल 338 है और इस आर्टिकल का जो पॉइंट वन कहता है कि शेड्यूल कास्ट के लिए एक आयोग होगा। जैसे अभी हमने पढ़ा कि शेड्यूल कास्ट के लिए आयोग है वो किस आर्टिकल में है, तो हम पढ़ रहे थे 338, लेकिन अगर इसको और स्पेशलाइज किया जाए तो फिर आर्टिकल 338 वन में वन प्रावधान करता है कि अनुसूचित जाति के लिए आयोग होगा। ठीक आर्टिकल 338 ए वन परिभाषित करता है कि अनुसूचित जनजाति के लिए एक आयोग होगा। देखिए यहाँ पे 38 1 2 3 4 5 6 9 तक करना है और यहाँ पे आर्टिकल 338 ए फिर 1 2 3 4 5 6 और 9 तक इस तरीके से हमें देखते जाना। तो ये आप देख लीजिएगा, इसको मैं बताता हूँ। अभी मैंने जो संरचना बताई कि जो आपके आयोग में एक अध्यक्ष होगा, एक उपाध्यक्ष होगा और जो तीन सदस्य होंगे, ये कहाँ पे लिखा है, तो ये आर्टिकल 338 बी में बोला गया है कि आयोग के कितने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष और सदस्य होंगे, आर्टिकल 338 बी। इनकी नियुक्ति कौन करेगा, तो राष्ट्रपति करेंगे। सेवा शर्तों का निर्धारण है वो कौन करेगा, तो वो भी राष्ट्रपति इनका निर्धारण करेगा। आयोग अपनी प्रक्रिया को स्वयं विनियमित करेगा। इसका मतलब ये है कि आयोग जो भी काम करेगा उसका प्रोसीजर क्या होगा, उसका वो रेगुलेटर खुद होगा, खुद ये निर्धारित करेगा कि मेरे को कोई काम है वो किस तरीके से करना है, ठीक है। आयोग के कर्तव्य क्या होंगे, मैंने अभी बताया आयोग का मेन जो कर्तव्य है, यदि वो अनुसूचित जाति से रिलेटेड है तो सबसे पहला कर्तव्य तो यही है कि वो उनके अधिकारों की रक्षा करे। दूसरा काम ये है कि वो जो भी संसद के द्वारा या फिर विधानमंडल के द्वारा जो भी नियम कानून बनाए गए हैं उनको आ, उनका लाभ जो है अनुसूचित जाति या जनजाति के सदस्यों तक पहुंचाए, उनको शोषण से बचाए, उनका सामाजिक आर्थिक जो कल्याण है और उसके बाद उनका जो विकास है वो सुनिश्चित करना मेन जो है वो आयोग का काम है। ये जो अपना प्रतिवेदन है, अगर वो राष्ट्रीय स्तर का कमीशन है तो वो राष्ट्रपति को सौंपेगा, यानी कि रिपोर्ट है वो राष्ट्रपति को सौंपेगा और राष्ट्रपति उसको संसद के समक्ष रखवाएंगे। और यदि वो राज्य से रिलेटेड है तो देखिए इसी में राज्य से रिलेटेड भी प्रावधान है, अगर वो राज्य का अनुसूचित जाति आयोग है या जनजाति आयोग है तो वो राज्यपाल को रिपोर्ट सौंपेगा और राज्यपाल उसको क्या करेंगे, विधानमंडल के समक्ष रखवाएंगे। आयोग की जो शक्तियां हैं वो भारतीय संविधान के आर्टिकल 338।
आठ में दी गई हैं और इसको सिविल न्यायालय की शक्ति के रूप में परिभाषित किया है। ये शक्तियां क्या होती हैं हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। और इससे बात, इससे भी बड़ी बात यह है कि अगर कोई विषय अनुसूचित जाति से संबंधित है तो उस पर कोई भी सरकार यदि बड़ा फैसला लेगी, केंद्र या राज्य सरकार, तो उसको क्या करना पड़ेगा, आयोग से एक बार परामर्श भी करनी पड़ेगी। तो ये एक तरीके से पूरा आर्टिकल है, आर्टिकल 338 से 9 तक, जहाँ पे आयोग का गठन, उसकी संरचना, उसकी नियुक्ति, उसकी प्रक्रिया, कर्तव्य, उसकी शक्तियां, रिपोर्ट, सारा कुछ इस आर्टिकल 338 में दिया गया है। एक बार इसको दो तीन बार पढ़ना तो याद हो जाएगा। सेम प्रोसीजर है वो आर्टिकल 338 ए के तहत जो है वो आपका अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे किया गया है। इसको आप देख लीजिए। देखिए जैसा कि यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये TATHAGAT IAS के द्वारा अभी मेंस की टेस्ट सीरीज जो है लॉन्च की गई है। आप लोग इसको जरूर देखिएगा, जरूर जरूर विजिट करिएगा। 1 अगस्त से ये स्टार्ट हो रही है, जो 25 जुलाई को mppsc का प्री हो रहा है, उसके बाद ये 1 अगस्त से जो है वो स्टार्ट है। और ये हमारा जो शेड्यूल है वो लगभग 31 अक्टूबर तक चलेगा, यानी कि 3 महीने की ये टेस्ट सीरीज है। विद इन थ्री मंथ में ये आपका जो टेस्ट सीरीज है वो कंप्लीट हो जाएगा। पाँच हजार रुपये इसकी फीस रखी गई है मात्र, और इसमें 24 टेस्ट सीरीज हैं वो आपको जो है वो मिलेंगी। और 3 राउंड में ये टेस्ट सीरीज जो कंप्लीट कराई जाएगी। और इसकी जो हमारी जो फैसिलिटी है वो आप एक बार देख लीजिएगा, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों में ये टेस्ट कंडक्ट होगी, ठीक है। सॉल्यूशन भी इसमें प्रोवाइड कराया जाएगा आपको, ठीक है। कॉपी चेक करने के लिए एक एक्सपर्ट टीम है वो हमारे द्वारा बनाई गई है, ठीक है। और डिटेल डिस्कशन होगा यूट्यूब पे, ये एक सबसे बड़ी बात है, यूट्यूब पे डिटेल डिस्कशन का हमने प्रावधान रखा है। यदि आप ऑफ ऑनलाइन भी ज्वाइन करते हैं तो उसका जो डिस्कशन है वो यूट्यूब के माध्यम से आप हमारे इस TATHAGAT चैनल पे देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए, जैसे आयोग के कार्य मैंने अभी बताया था कि अनुसूचित जातियों के जो संरक्षण और संवर्धन से संबंधित जो प्रावधान है, यानी कि उनको जो सिक्योर करेंगे, उनको प्रमोट करने का काम है वो आयोग का होगा। सरकार के द्वारा जो बनाए गए कानून है उनका क्रियान्वयन कैसे किया जाए, इंप्लीमेंटेशन कैसे हो, ताकि अनुसूचित जाति जनजाति के लोगों को ज्यादा से ज्यादा जो लाभ है वो मिले। उनका इंस्पेक्शन किया जाएगा, निरीक्षण करेंगे कि ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। कानून की समीक्षा भी की जाएगी, यदि ऐसा लगता है कि कोई कानून है वो अनुसूचित जाति जनजाति के आधार से अप्रासंगिक हो गया है तो उसमें क्या सुधार किए जाने चाहिए, इससे संबंधित रिकमेंडेशन भी वो भारत सरकार को भेज सकते हैं। यदि उनके अधिकारों का उल्लंघन होता है तो उससे संबंधित शिकायतों की सुनवाई भी ये करेगा और जांच भी करेगा, और जांच से संबंधित जो उचित कार्रवाई के लिए अनुशंसा है वो भारत सरकार को आयोग जो है वो भेजेगा, ठीक है। और इसके बाद यदि कोई और ऐसे कार्य जो राष्ट्रपति उनको सौंपे वो भी आयोग के द्वारा किए जाएंगे। आयोग को सिविल जो न्यायालय है उसके शक्तियां प्राप्त हैं। सिविल न्यायालय क्या कर सकता है कि भारत के किसी भी भाग से किसी भी व्यक्ति को समन कर सकता है, उसको हाजिर करा सकता है, अपने सामने बुला सकता है, शपथ जो है वो करा सकता है कि और उसके बाद कोई भी दस्तावेज किसी भी कार्यालय से आयोग मांग सकता है और अपने समक्ष पेश करने की उस जो विभाग है या फिर जो कार्यालय है उससे अपेक्षा कर सकता है। कोई अन्य ऐसे साक्ष्य यदि उसको अनुसूचित जाति या जनजाति के लोगों के लिए आवश्यक हैं तो उनको भी वो कलेक्ट कर सकता है किसी भी संस्थान से, विभाग से। तो आयोग को ये सिविल जो न्यायालय है उसके बराबर जो शक्तियां हैं वो प्राप्त हैं, ठीक है। और इसके बाद किसी न्यायालय या फिर कार्यालय से कोई अभिलेख, जैसे कि मैंने अभी बताया, कोई भी डॉक्यूमेंट है उसकी जो प्राप्ति है वो कर सकता है, उसकी प्रति जो है वो मंगा सकता है। आयोग को सिविल न्यायालय शक्ति का मतलब ये जो है वो स्पष्ट मैंने किया है, जो कि भारतीय संविधान के आर्टिकल 338 एट में सिविल न्यायालय की जो शक्तियां हैं वो यहाँ पे दी गई हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे, देखिए अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के जो कार्यालय हैं, क्षेत्रीय कार्यालय, वो भी यहाँ पे मैंने दिए हैं। अगर इसकी बात करें तो इनका जो मेन कार्यालय है वो है दिल्ली में, ठीक है। इनका जो हेडक्वार्टर है दोनों का वो कहाँ पे है, दिल्ली में है इनका हेडक्वार्टर। और दिल्ली के अलावा जो क्षेत्रीय कार्यालय है अनुसूचित जाति के लिए इनकी संख्या है बारह, एक बार देख लीजिएगा। और इन बारह जो क्षेत्रीय कार्यालय हैं उनके अधीन कुछ राज्य हैं, जैसे कि आप यदि आ, सुप्रीम कोर्ट या जो हाई कोर्ट वगैरह है उनके देखें कि ये हाई कोर्ट है और इसमें कौन कौन से राज्य हैं वो सम्मिलित होते हैं, तो ठीक इसी प्रकार इसके भी क्षेत्रीय कार्यालय है और उन क्षेत्रीय कार्यालयों में कौन कौन से राज्य वो जाके सुनवाई कर सकते हैं, देख सकते हैं। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश हैदराबाद, हैदराबाद के क्षेत्रीय कार्यालय में अपनी जो शिकायत वगैरह है वो यहाँ पे दे सकते हैं। तो ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट है। एमपी के लिए कोई भी यहाँ पे अनुसूचित जाति के लिए आयोग नहीं है, लेकिन हाँ एमपी को यदि क्षेत्रीय कार्यालय में जाना हो तो वो हैदराबाद जा सकता है। लेकिन हाँ अगर अपन अनुसूचित जनजाति की बात करें तो अनुसूचित जनजाति के लिए भोपाल में है क्षेत्रीय कार्यालय। ये मोस्ट इंपोर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा। अनुसूचित जाति के लिए मध्य प्रदेश में कार्यालय नहीं है, क्षेत्रीय कार्यालय नहीं है, लेकिन अनुसूचित जनजाति के लिए क्षेत्रीय कार्यालय है, वो कहाँ पे है, भोपाल में। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं, हम देखते हैं क्या है अगले स्लाइड। देखिए यहाँ पे मैंने जो अभी तक जितने भी कमीशन गठित हुए हैं और उन कमीशन के जो अध्यक्ष हैं उनकी सूची मैंने यहाँ पे प्रस्तुत की है और कौन अध्यक्ष कब बना है तो वो आप एक बार इसमें देखेंगे। मैं आपको इंपोर्टेंट बता देता हूँ जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है, जो आपको याद रखने हैं। देखिए पहला तो यही है कि 1978 में, जैसा कि अभी मैंने क्लास शुरू हुई तभी मैंने बताया था कि 1978 में पहली बार गैर सांविधिक बहुसदस्यीय निकाय है वो बनाया गया था आयोग के रूप में, और उसके जो पहले अध्यक्ष थे जिनका नाम था भोलाराम पासवान शास्त्री, ये चार सदस्यीय आयोग था। लेकिन इसके बाद जो संवैधानिक दर्जा दिया गया आयोग को वो कब दिया गया, पैंसठवें संविधान संशोधन अधिनियम 1990 के बाद। और इस समय ये आयोग था, ये संयुक्त आयोग था, ठीक है, संयुक्त कमीशन था एस सी एस टी के लिए। तो ये जो आयोग जब बना था तो वो बना था कब, 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को। और इस समय इसके पहले अध्यक्ष थे जिनका नाम था एच एस, ये थोड़ा सा मिस्टेक है, एच एस है, एस एच नहीं, एच एस जो है रामधन, वो उन्नीस सौ बानवे से लेके पंचानवे तक ही रहे। इनको आप जरूर याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट। अगर आपसे प्रश्न ये पूछा जाए कि बताइए जो अनुसूचित जाति जनजाति संयुक्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे, तो उनका नाम है एच एस रामधन, ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट। और ये कब बना था? 12 मार्च उन्नीस सौ बानवे को। बाकी आप देख लीजिएगा 2002 तक जो है विजय सोनकर शास्त्री जो है वो रहते हैं। फिर आपका जो संविधान संशोधन है वो आप देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो संविधान संशोधन होता है वो नवासीवें संविधान संशोधन 2003, और इसके बाद एससी अलग कमीशन बन जाता है और एसटी अलग कमीशन बन जाता है। तो यहाँ पे जो लिस्ट दी गई है वो एससी कमीशन के जो लिस्ट, जो लिस्ट है वो यहाँ पे दी गई है। 19 फरवरी 2004 को ये गठित होता है और इसके जो पहले अध्यक्ष हैं उनका नाम है सूरज भान सिंह। ये ध्यान रखिएगा, सूरज भान सिंह आपके पहली बार अनुसूचित जाति जब आयोग सेपरेट होता है तो उसके अध्यक्ष होते हैं कौन? सूरज भान सिंह। ये चीज आप याद रखिएगा। और इसके बाद 2010 से लेके 2017 तक पी एल पुनिया जो है दो बार अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष रहे हैं। ये मोस्ट इंपोर्टेंट मैं आपको बता रहा हूं इसलिए क्योंकि प्रश्न ऐसे भी बन सकता है कि बताइए अनुसूचित जाति आयोग के दो बार अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन रहे, तो उनका नाम क्या होगा? पी एल पुनिया, ठीक है। और वर्तमान में जो कि 25 फरवरी 2021 को जो अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है विजय सांपला और जो उपाध्यक्ष बने हैं उनका नाम है अरुण हलधर। तो अभी ये लेटेस्ट अपडेट है आपका जो फरवरी 2021 में विजय सांपला अनुसूचित जाति आयोग के जो अध्यक्ष बने हैं और जो अरुण हलधर हैं वो कौन बने हैं? उपाध्यक्ष। अब एसटी आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो आपके सामने हैं, यहाँ पे देखिए 2004 से, क्योंकि दोनों अलग अलग हो गए। तो पहली बार अनुसूचित जनजाति आयोग के पहले अध्यक्ष थे उनका नाम था कुंवर सिंह, और ये कब बने? ये 2004 से लेकर 2007 के बीच में रहे। देखिए वहां पे जैसा मैंने आपको बताया कि पीएल पुनिया अनुसूचित जाति आयोग के दो बार अध्यक्ष रहे, ठीक इसी प्रकार और उसी ड्यूरेशन में 2010 से लेकर 2017 तक रामेश्वर ओरांव भी अनुसूचित जनजाति आयोग के दो बार अध्यक्ष रहे हैं। तो रामेश्वर ओरांव का सेम कार्यकाल और पूर्ण पीएल पुनिया का भी सेम कार्यकाल, और दोनों ही बार अध्यक्ष नहीं बदले गए, दोनों लगातार अध्यक्ष के पद पे दो दो बार रहे हैं, तो इनको आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। 2017 से लेके बीच तक नंद कुमार सिंह ये अध्यक्ष थे आपके, इनको याद रखिएगा। और वर्तमान के जो अध्यक्ष हैं ये भी फरवरी में बदले हैं और ये हो गए हैं हर्ष चौहान। तो हर्ष चौहान अनुसूचित जनजाति आयोग के अभी वर्तमान के अध्यक्ष हैं और पहले अध्यक्ष थे जिनका नाम था कुंवर सिंह, ठीक। अनुसूचित जाति आयोग के जो पहले अध्यक्ष थे उनका नाम था सूरज भान सिंह और वर्तमान के हैं विजय सांपला। तो ये कुछ ऐसे फैक्ट थे जो कि मध्य प्रदेश पीएससी के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग दोनों को मैंने यहाँ पे एक साथ कवर किया है विद आर्टिकल और डीप में जाके जो आर्टिकल है वो यहाँ पे डिस्कशन करे गए हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, पसंद आए हो, तो आप इसको अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा ताकि हो सकता है वो भी इससे लाभान्वित हो सके। धन्यवाद।